मेरे बच्चों की बहुत दिन से फरमाइश थी, जैसा दही बड़ा दुकान पे मिलता है वैसा खाने का, तो मैंने आज वो बनाया है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। ये देखिए, इसके लिए मैंने सामग्री ले ली है। हरी मिर्च है, कद्दूकस की हुई अदरक है, किशमिश है। ये देखिए, उड़द की दाल मैंने बगैर छिलके वाली, इसमें हींग डाला है और नमक डाला है। मेज़रमेंट वाले कप से एक कप लेके दो तीन घंटा भिगो दिया था मैंने। उसके बाद एकदम चंदन की तरह बारीक पीसना है। जैसे कहते हैं ना कि चंदन घिसना, बस उतना ही फाइन आपको पेस्ट बनाना है। या तो पेस्ट बनाने के बाद आप उसे फेंट लें बीस मिनट तक, या उसे आधे घंटे के लिए ढक के रख दें। इसमें एक टेबल स्पून किशमिश गई, एक टेबल स्पून नारियल का बुरादा, एक टीस्पून से थोड़ी ज़्यादा कद्दूकस की हुई अदरक है, दो तीन हरी मिर्च मैंने बारीक काट के रखी थी, वो मैंने डाल दी इसमें। ये आप देख रहे हैं। ये सारी चीज़ें डालकर मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। मेरा पेस्ट थोड़ा शुरू में गाढ़ा था ज़्यादा, तो मैंने इसमें आधा कप पानी मिला दिया। ये एक भगोने में मैंने पानी ले लिया है, नॉर्मल पानी है। आप बड़े तल के जो मुझे बड़े यूज़ करने हैं अभी, मैं उन्हें तल के डायरेक्ट पानी में डालूँगी, और जो मुझे यूज़ नहीं करने हैं वो मैं अलग ड्राई निकाल कर फ्रिज में रख दूँगी, और जब यूज़ करना होगा तो उन्हें गर्म पानी और नमक में डालकर यूज़ करूँगी। ये देखिए, बड़े आराम से, बहुत झटके में मत डालिए क्योंकि गरम तेल है, अच्छा खासा उबलता हुआ तेल है ये, तो आप जल सकते हो। इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखें जब भी आप उसमें कोई भी गीली चीज़ डालें। देखिए, पल आपको एक बड़ों को एक साइड में करके ऑयल पूरी तरह से निकाल लेना है, फिर उसके बाद पानी में डालना है। अगर आपको पानी में डालते समय लगता है ये नए लोगों के लिए है कि, तो वो एक छोटी प्लेट में अलग निकाल लें बड़ों को, उसके बाद उस प्लेट के माध्यम से पानी में डाल दें। जो नए लोग हैं उन लोगों के लिए एक टिप्स है कि बड़ों को तलने में, पलटने में प्रॉब्लम आती है तो वो चाकू से उसको उलट पलट करें, उससे बहुत ही कंफर्टेबल तरीके से काम आपका हो जाएगा। आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, आएगी, आपको ये नहीं लगेगा कि अरे ये कैसे करें। तो आप नाइफ़ से अगर इसको करेंगे तो उसे उलटना पलटना आपके लिए आसान होगा। ये देखिए, मैंने दही ली है, दही में नमक स्वादानुसार गया और एक टेबल स्पून के करीब पिसी हुई शुगर है। अगर आपके पास पिसी हुई शुगर नहीं हो तो नो प्रॉब्लम, आप खड़ी शुगर भी डाल के उसे फेंट सकते हैं। दही मेरी थोड़ी सी थिक लग रही है, ये देखिए। और दही फेंटने का तरीका ये है, या तो आप इस तरह से इसे फेंटिए या आप जो वो चलनी होती है आटे वाली, उससे छान दीजिए आप। ये देखिए दही में थोड़ी थिक थी तो मैंने इसमें आधी कटोरी दूध मिक्स किया है। दही छानने का तरीका ये है कि आप चलनी में डाल के उसे हाथ से रगड़ के निकाल दें तो एक एक जैसी वो होके निकल आएगी उसमें से, या फिर तरीका एक ये भी है कि आप इस तरीके से इसे फेंटें। मिक्सी में कभी मत चलाइए, क्योंकि मिक्सी में आप कितनी भी गाढ़ी दही चलाइए, वो पानी जैसी हो जाती है। इस दही में देखिए बहुत अच्छे से मैंने इसको तैयार कर लिया है। मैंने जिस मिट्टी के बर्तन में दही जमाया था उसी में इसे किया है। इसमें कद्दूकस की हुई एक से डेढ़ टी स्पून मैंने अदरक डाली है और दो हरी मिर्च काट के डाली है। दही बड़े देखिए पानी में डाल के ये फूल गए हैं, बहुत अच्छे से फूल गए हैं, एकदम रसगुल्ला जैसे। अब इसे निचोड़ लेना है हल्के हाथ से कि ये टूटे नहीं, उसके बाद इन्हें दही में डालते चले जाना है। इसके लिए मीठी चटनी आप बना के रख लीजिएगा, मैं तो मीठी चटनी हमेशा तैयार रखती हूँ। इमली की चटनी बहुत ज़रूरी है। अगर आप थोड़ा इसमें तीखा चाहते हैं, चाट स्टाइल में चाहते हैं, तो आप इसमें धनिया की चटनी भी यूज़ कर सकते हैं। गार्निशिंग के लिए लाल मिर्च पाउडर और काला नमक और भुना हुआ ज़ीरा, इसका प्रयोग कीजिए। देखिए बहुत सॉफ्ट बने हैं मेरे दही बड़े। मेरा तो मन कर रहा है मैं तुरंत खा लूँ, बस बस मैं अब रखूँगी मोबाइल और मैं तुरंत एक बाइट लूँगी, क्योंकि मुझे तो बहुत अच्छे लगे दही बड़े। आप बताइएगा आपको कैसे लगे। मेरे बच्चों को भी बहुत पसंद आए। आप लोग भी एक बार इस मेथड से इसे ट्राई करके देखिएगा। बनाते तो आप लोग भी होंगे, लेकिन एक बार इस मेथड से भी ट्राई करके देखिए।